प्राथमिक में बीएड की पात्रता से संबंधित दिनांक 11 अगस्त के सुप्रीम कोर्ट के फैसले और बिहार शिक्षक भर्ती के परिप्रेक्ष्य में ऑनरेबल तीन जस्टिस के द्वारा 29 अगस्त को दिए गए फैसले के बाद से राज्य सरकार ने पटना हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया था इस पूरे विवाद को शांत करने के लिए। पटना हाईकोर्ट के द्वारा एक महत्वपूर्ण डिसीजन दिया गया है बीएड की एलिजिबिलिटी जो कि बिहार की शिक्षक भर्ती, प्राथमिक शिक्षक भर्ती में, उसको लेकर के, जिसके बारे में जानना आपके लिए बेहद जरूरी है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डेडिकेटेड वीडियो का लिंक दिया गया है। पटना हाईकोर्ट ने क्या कुछ टिप्पणी किया है बिहार की शिक्षक भर्ती में, जरूर देख लीजिएगा अगर आप इस शिक्षक भर्ती से जुड़े हुए हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं बिहार में जो अगली उच्च प्राथमिक स्तर यानी कि जो अपर प्राइमरी की बत्तीस हजार पदों पर शिक्षक भर्ती होने जा रही है, उसमें ऑफिशियल नोटिफिकेशन का अभ्यर्थी वेट करने के बजाय अब उसका विरोध करने लगे हैं। क्या है पूरा मामला जानेंगे इस वीडियो में, अंत तक जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। स्क्रीन पर आप एक आर्टिकल देख पा रहे होंगे जो कि आज पटना से प्रकाशित हुआ है। सबसे ऊपर देखिए, BPSC TRE 2 का एग्जाम लेंगे तो छात्र करेंगे इसका विरोध। छह वर्षों से बीटीईटी परीक्षा नहीं हुई है, 10 लाख अभ्यर्थी कर रहे हैं इंतजार। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, सीबीएसई बोर्ड के द्वारा आयोजित की गई सीटीईटी 2023 के रिजल्ट की घोषणा अभी हाल ही में की गई है। अपर प्राइमरी में वहां पर जो अभ्यर्थी सम्मिलित हुए थे परीक्षा में, उनका पासिंग प्रतिशत मात्र 3.87% रहा है। इसके रिगार्डिंग पहले ही मैंने डेडिकेटेड वीडियो में आपको बताया था। बिहार में जो डिप्लोमा वाले कैंडिडेट होते हैं वहां पर उसे डीएड के नाम से जाना जाता है, डिप्लोमा इन एजुकेशन, और उसमें प्रवेश इंटर के बेस पर होता है, यानी वो अपर प्राइमरी सीटेट के लिए एलिजिबल नहीं होते हैं। जो ग्रेजुएशन प्लस डीएलएड हो या फिर डीएलएड के बाद ग्रेजुएशन किए हों वो एलिजिबल होंगे। मतलब कि मेजॉरिटी जो है वहाँ की डीएलएड वो एलिजिबल ही नहीं है अपर प्राइमरी के लिए, ठीक है। तो जो वहाँ पर 3.87% रिजल्ट बना है वो मेजॉरिटी जो है वो बीएड कैंडिडेट की है। तो यहाँ पर अब इस शिक्षक भर्ती जो कि अपर प्राइमरी की आने जा रही है उसका विरोध इस वजह से किया जा रहा है कि इससे पहले जो अपर प्राइमरी का टेट होता है, बिहार में इसे बीटीईटी के नाम से जाना जाता है, उस परीक्षा के लिए पहले नोटिफिकेशन जारी की जाए और उसका पहले परीक्षा कंडक्ट कराया जाए, उसके बाद ही भर्ती के लिए नोटिफिकेशन निकाला जाए। अंतिम बार 2017 में हाईकोर्ट के आदेश पर बीटीईटी की परीक्षा का आयोजन किया गया था। यहाँ पर आप देख सकते हैं, राज्य में पिछले छः वर्षों से बिहार शिक्षक पात्रता परीक्षा का आयोजन नहीं किया गया है। बीटीईटी की तैयारी कर रहे अभ्यर्थी की माने तो छः वर्षों से इस परीक्षा का आयोजन नहीं हुआ है। 2017 से 7 से 10 लाख अभ्यर्थी इसका इंतजार कर रहे हैं। छात्रों के अनुसार बिहार बोर्ड के अध्यक्ष से मुलाकात की, लेकिन उन्होंने कहा कि इसमें वे कुछ नहीं कर सकते। उन्होंने कहा कि शिक्षा विभाग से आदेश आने के बाद ही बीएसईबी परीक्षा ले सकती है। तो बीएसईबी ने अपने हाथ खड़े कर दिए कि जब तक शिक्षा विभाग हमें नहीं बोलेगा हम अपनी तरफ से इसके लिए परीक्षा का आयोजन नहीं कर सकते। अभी देखा होगा आपने हाल ही में बीएसईबी के माध्यम से जो टीजीटी और पीजीटी यानी वहां पर उसे माध्यमिक और उच्च माध्यमिक बोला जाता है, उसके लिए एसटीईटी पेपर 1 और एसटीईटी पेपर 2 का आयोजन किया गया है।
यहाँ पर बिहार में जो टीजीटी पीजीटी की भर्ती होती है उसमें एसटीटी अनिवार्य है पात्रता परीक्षा के तौर पर, और सुपर टेट की परीक्षा जो कि बीपीएससी कराती है वो तो है ही है। इसी प्रकार से अपर प्राइमरी में आरटी एक्ट 2009 के अनुसार अपर प्राइमरी का टेट क्वालिफाई होना चाहिए और सीटेट अपियरिंग वालों को मौका मिलेगा या नहीं, सीटेट उस समय जारी हो पाएगा या नहीं जब ये नोटिफिकेशन चूंकि अक्टूबर के मिड तक आने की संभावना है, तो इन सबको देखते हुए जो बिहार के कैंडिडेट हैं वो ये मांग कर रहे हैं कि B T B T E T upper primary वाली परीक्षा का आयोजन हो, उसके बाद ही बिहार में बत्तीस हज़ार अपर प्राइमरी की वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी किया जाए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।